एक आदमी ने कहा कि हमारे गुरु जी ऐसे सिद्ध हैं कि एक लड़का छट पर से नीचे गिर गया परिवार के लोग महा हाकार मचा जुलुम हो गया गुरु जी ने कहा रुख जाओ तो छट के नीचे प्रथवी के ऊपर बीच में लड़का तिरसंकों कितना लटक गया यह चमतकार है अब बिवे के हीन लोग चमतकार के भंदे में बहुत फंसते जा रहे हैं बिवे के हीन बिचारों में विश्वास कर लेना तत्तों विश्वास कर लेना है सारे चेजें अंद्नपरमपड़ा हैं बानते चले आ posit कि अंद्नपरमपरा पर वेदिजार कीजिए dar primo गलत नहीं है हम्करमपड़ के अंद्न परमपड़ा अंद्न परमपरा चमतकार, अंद्विश्वास, अतिषयोकति अखिर, कोई नियम तो है प्रक condemn? एक नियम है कारण कार्ज गवस्ता, जिस कारण से जो कार्ज होते आए हैं, उसी कारण से जो कार्ज होते रहेंगे, अयंद प्रम्परा आज से नहीं है, एक प्रकास पुझ नीचे उतर उतर नीचे और मर्यम के पेट में समा गया, और प्रकाश कुछी दिनों के बाद इसू के रूप में अबतरीत हो गया, गोकर्ण जी किसी के कान से जनम लिए, क्या कान में बच्चेदानी है, बिविक तो स्विकार नहीं करेगा इस बात, द्रोन से पैदा हो गया, द्रोन में बच्चेदानी है क्या, गर्वस्थल है क्या, कारण कार्विवस्था माता पिता के सन्योग से बच्चे होते हैं, अगर वो दोनों का मसाला बवस्थी तो हो, द्रदोश हो, बिकार रही तो हो, बच्चे होंगे, बिना माता पिता कोई बच्चा हो जाए आज तो लोग चमतकार की बात करने लगे हैं कि ट्यू से भी कैसे कैसे बच्चा पैदा हो जाता है उसका जो कोई परखंड बसेगा, पंचायत बनेगा प्रदेश बनेगा, कोई प्रांत बनेगा तब विष्वास क्या जाएगा, अभी इस पर विष्वास नहीं क्या जा सकता है वैसे दिए कंप्यूटर भी सब काम कर लेता है यांतरी की जोग है जंद से बहुत सारे काम होते है कंप्यूटर को भी चलाने वाला कोई है, तभी कंप्यूटर चलता है तो अविध्यानिक मानता हैं जो लोग पास है। सारी अंधपरंपराओं के भिखंडन करने वाले सद्गुरु कभीर को कुछ कभीपरंथियों ने उस अंधपरंपरा में जोड़ने का प्रियास किया। एक प्रकास उत्रा मर्यम की पेट में चला गया। इस वह का बाहर निकल गया। कभीर पंथियों नों सोचा कि यही चमतकार कभीर सहाब में जोड़ दें। उतर यसमान से एक नूर का गोला कमल दल पर आके बन गया बाहलक भाना हो तो ऐसा हो। कासी के लहरतारा में तलाब में एक कमल पुस्प है को उपर से एक प्रकास का पुंज उत्रा और कमल पुस्प पर बच्चा की रुपन रुपांतरीत हो गया। हमको आश्चर लगता है कि आखिर वह कमल कैसा था जिस पर सरस्वती निप अर्षन लगाती है। उसमें कमल कैसा था। कितना वजन बहन करने की शक्ति उस कमल में थी। जो सरस्वती को अपने उपर धारन किये हुए है। कबीर सहयव सी सुरुप में दुयोग के लो तो जन होगा। कमल कैसे भारवहन कर लिया। अब प्रकास का गोला आदमी कैसे बन गया। बहुत सारी चमतकार की बाते हैं। सारी चमतकार की बाते हैं एक दम विवे की बिरुद्ध है। आद बिवेक प्रकारता सुधीत हो रहा है। सारे चमतकारों पर प्रस्ण चिन लग रहा है। जैसे जैसे आदमी के अंदर बिवेक का निखार होता है। इस चमतकार की बात पर अंगलियां उठ रही है। अंध परंपराओं पर अंगलियां उठ रही है। चमतकार पर अंगलियां उठ रही है, आज बहुत सारी अंदमग परंपराएं नहीं हैं, अंदपरंपरा विवेक हीन मानताओं के क्रम को पाते हैं, जिस मानता को विवेक नहीं स्विकार करता है, जिस विचार को विवेक स्विकार नहीं करता है, इसलिए अंदपिश्वास, ये चमतकार, इस सारी के सारी अवज्ञानिक धारनाएं अंदपरंपरा के अंदर आते हैं, और अंदपरंपरा ज्ञान बिहिन लोगों की मानताओं से प्रावम होती है, विवेक बढ़ता जाएगा, क्रम्र साम नहीं कहा है, इस चमतकारों की चमतकारी तब तक चलती है, अंदविश्वास फैलाने वाले लोगों का क्रम तब तक चलता है, जिस समाज के बीच अंदविश्वास को चमतकार को बढ़ाना चाहता है, समाज का शोसन दोहन करना चाहता है, उस सोसीद दमीत लोगों के अंदर जतर विवेक का उदगाट नहीं होगा, उसकी चेतना शक्ती नहीं जगेगी, तब तक अंधपरंपरा बादियों से समाज की खैरियत नहीं है, कल्यान नहीं है, छुटकारा नहीं है, सद्गुरु कबीर ने कहा कहा ही, कबीर ठगसों मनमां, अगई ठगोडी जब ठगता ही चाहता है, तो सारे लोगों के एक ही दवा उसकी है, कि सब की चेतना सजग हो जाए, चेतना कुंठित दशा में है, मंद दशा में है, इसलिए यहां अंधपरंपरा चल रही है, अंधविष्वास चल रहे है, अगर चमतकार अंधविष्वास, अंधपरंपरा समाज में विखरा हुआ रहेगा, समाज की बड़ी दुरुगती होती रहेगी, दुरुगती का समाज का वज्ञानिक धांसे सोसं तोहन उपिरन होता रहेगी, अभी अभी एक आदम, एक साधु का शायवस्त्रधारी, किसी न उसको कह दिया, कि जहाँ आपने आश्रम बनाया है, उसके नीचे अनंत भन का बंडार है, साधु तो था भगवान को तो मामता था, लोग पर लोग को तो मामता था, विविएक उसके सक्तिक पंठित हो गई थी, उसने कहा तो इसमें क्या करना पड़ेगा, का लब हम चार लाख रोपे खार चाहूंगे, साधु जैसे हुआ, तैसे चार लाख इन जाम करके दे दिया उसको, घटना लंबी है, वो अव्यक्ति चार लाख रोपे पाया, अगा धीरिय से निकल गया, फिर भी साधु को विश्वास नहीं हुआ, कि हमारे साध धोखा किया है, और हजारों लाखों खर्च करबा दिया, तमाम दस फिट जमीन कटबा करके बाहर फेकबा दिया, कुछ मिला उला नहीं, साधो विखितेशा हो गया, यह सर्चमतकार, यह सब धोखा धड़ी, विवेक को प्रस्रे नहीं देने के कारण चल दा हो, अकाभी ठला रहे है, तो मैंने कहा कि अंध्परंपरा क्या है, सारी अवेज्ञानिक मानताएं अंध्परंपरा है, अंध्शर्धा है, अंध्विश्वास है, चमतकार है, चमतकार यह साथ पाखंड तो कुछ हो नहीं सकता है,